नमस्कार, आप देख रहे हैं Uttar Pradesh Times, मैं आपके साथ धृति शर्मा। प्रदेश में बाघ और हाथी रिजर्वों में वन्यजीवों की सुरक्षा के लिए पहल की जा रही है, बल्कि इन क्षेत्रों में छिपी अपार पर्यटन संभावनाओं की पहचान और विकास के लिए भी पहल की जा रही है। योगी सरकार ने बाघों और हाथियों के संरक्षण से जुड़े स्पेशल प्रोजेक्ट के लिए 5.31 करोड़ रुपए की धनराशि स्वीकृत की है। स्टेट गवर्नमेंट के एक प्रवक्ता ने शनिवार को बताया कि इससे एक और राज्य में पर्यटन विकास के जरिए राजस्व में वृद्धि का अवसर प्राप्त हुआ है, वहीं बाघों, हाथियों व अन्य संरक्षित जीव जंतुओं के संरक्षण का मार्ग प्रशस्त हुआ है। इसी क्रम में अब सीएम योगी की मंशा अनुसार प्रदेश में बाघों व हाथियों के संरक्षण को लेकर जारी विभिन्न परियोजनाओं को गति देने की तैयारी शुरू कर दी गई है। प्रदेश के एकमात्र दुधवा राष्ट्रीय उद्यान के साथ ही अन्य Tiger रिजर्व और सेंचुरी आदि में संरक्षित वन्य जीवों का कुनबा बढ़ता दिखाई दे रहा है। यही नहीं, वनों में पर्यटकों की संख्या बढ़ने के कारण रोजगार के अवसर भी बढ़े हैं और सरकार की कमाई भी। यही कारण है कि सरकार अब वनों के संरक्षण और वन्य जीवों के रखरखाव आदि को लेकर अधिक सजग है। पहले वनों में गर्मियों में जीवों को पीने के पानी का संकट हो जाता था, लेकिन अब सरकार सघन जंगलों में भी नलकूप लगाकर तालाबों और जल स्रोतों में पानी भराने का काम करती है। इस मद में सरकार ने हाल ही में धनराशि जारी कर और प्रबंध करने के लिए कहा है। अब वनों में बाघों के साथ साथ गैंडों और अन्य जीवों का कुनबा बढ़ रहा है। पहले राष्ट्रीय उद्यान में जाने वाले लगभग 10% लोगों को ही बाघ व अन्य बड़े जीव दिखाई देते थे, लेकिन अब यह अमूमन आधे लोगों को वन्य जीव दिखाई देते हैं। तो वहीं डबल इंजन वाली सरकार के नेतृत्व में सरकार ने बाघों और हाथियों के संरक्षण के लिए देश में प्रोजेक्ट Tiger और प्रोजेक्ट Elephant की शुरुआत की है। यह परियोजना पूरे यूपी में विभिन्न रिजर्वों में भी लागू की जा रही है। इस परियोजना के अंतर्गत उत्तर प्रदेश के विभिन्न रिजर्व में तमाम नए कार्य कराए जा रहे हैं। प्रदेश में परियोजना के अंतर्गत विभिन्न स्तरों पर कार्य हो रहा है। पर्यटन विकास के जरिए राजस्व में वृद्धि भी हो रही है। बाघ और हाथियों व अन्य संरक्षित जीव जंतुओं को देखने के लिए वनों में पर्यटकों की तादाद लगातार बढ़ रही है। हाल ही में मुख्यमंत्री के निर्देश के बाद प्रदेश में बाघों और हाथियों के साथ ही अन्य वन्य जीवों के संरक्षण को लेकर विभिन्न परियोजनाओं पर काम तेज हुआ है। देश विदेश की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए Uttar Pradesh Times. धन्यवाद।